नमस्कार, मैं हूँ गीतिका पांडे और आप देख रहे हैं मध्य प्रदेश का number one news channel clean news MP. चलिए देखते हैं मध्य प्रदेश की सभी शाम तक की मुख्य खबरें फटाफट अंदाज में। किसानों के लिए बड़ी खबर, जल्द पूरा होगा सर्वे का कार्य। प्रदेश में बेमौसम हुई बारिश और बरसात की वजह से किसानों को बड़ा नुकसान होने लगा है। खेत में पकी हुई फसलें पूरी तरह से तबाह हो गईं। ओलावृष्टि से नुकसान का सर्वे करने के लिए सात दिन का समय दिया गया है। राज्य शासन के द्वारा इसके निर्देश दिए गए। सरकारी कर्मचारियों के लिए अच्छी खबर, मिलेगा दस हजार रुपए का लाभ। सरकारी कर्मचारियों के लिए खुशखबरी है। मीडिया रिपोर्ट्स के मुताबिक केंद्र की मोदी सरकार ने कर्मचारियों के लिए स्पेशल फेस्टिवल एडवांस स्कीम का ऐलान किया। इसके तहत कर्मचारी स्पेशल फेस्टिवल एडवांस स्कीम के नाम पर दस हजार रुपए ले सकते हैं और इस पर कोई ब्याज नहीं देना होगा। आज से चलेगी ये स्पेशल ट्रेन। मध्य प्रदेश के रेल यात्रियों के लिए अच्छी खबर है। आज से सतना, जबलपुर, कटनी, अशोकनगर, दमोह, विदिशा, सागर, भोपाल और इंदौर के रास्ते पांच स्पेशल ट्रेन चलेंगी। वहीं छह ट्रेन इक्कीस मार्च तक रद्द रहेंगी। इसके अलावा नौ ट्रेन उन्नीस मार्च तक परिवर्तित रूट से चलेंगी। गाड़ी संख्या एक एक छह पांच एक बटे पांच दो Jabalpur Singrauli Jabalpur intercity express Jabalpur से तेरह से उन्नीस तक और सिंगरौली से चौदह से बीस मार्च तक निरस्त रहेंगी। कर्मचारी शिक्षकों के लिए अच्छी खबर, एरियर सहित वेतन मानदेय का होगा भुगतान। कर्मचारी शिक्षकों के लिए अच्छी खबर है, उनके लिए मानदेय राशि का आवंटन कर दिया गया है। इसके लिए आदेश भी जारी कर दिए गए हैं। स्कूल शिक्षा विभाग मंत्रालय द्वारा कर्मचारी शिक्षकों की मानदेय राशि जारी की गई। जल्द उनके लंबित बकाया वेतन और एरियर का भुगतान किया जाएगा। झमाझम बरसेंगे बदरा, मौसम विभाग ने जताई तेज बारिश के साथ ओले गिरने की संभावना। मध्य प्रदेश में बेमौसम हो रही बारिश किसानों की मुश्किलें बढ़ा रही है। मौसम वैज्ञानिकों के मुताबिक 15 मार्च से फिर बारिश का दौर शुरू होगा, जो तीन चार दिन तक चलेगा। अरब सागर से आने वाली हवाओं के चलते पूरे प्रदेश में असर रहेगा। बारिश के साथ ओले गिरेंगे और तेज आंधी भी चलेगी। मौसम विभाग के मुताबिक 15 से 18 मार्च के बीच प्रदेश में तेज आंधी चलेगी और ओले गिरने की संभावना बनी रहेगी। लाडली बहना योजना के क्रियान्वयन के लिए दिया गया प्रशिक्षण। प्रदेश सरकार ने महिलाओं के लिए लाडली बहना योजना शुरू की। इसमें पात्र महिलाओं को हजार रुपए प्रतिमाह उनके बैंक खाते में डाले जाएंगे। इसके लिए ऑनलाइन आवेदन जमा किए जा रहे हैं। इंदौर जिले में आवेदन फॉर्म भरने की प्रक्रिया को लेकर आंगनबाड़ी कार्यकर्ता निगम के जोनल और वार्ड प्रभारियों को प्रशिक्षण दिया गया। इसमें आवेदन फॉर्म भरने और बैंक खातों से आधार लिंक करने जैसी जानकारियां दी गईं। सीयूईटी परीक्षा में आवेदन करने के अंतिम दो दिन, परीक्षा 21 मई से। Common university entrance test UG में आवेदन करने को लेकर विद्यार्थियों के पास अंतिम दो दिन शेष रह गए। नेशनल टेस्टिंग एजेंसी ने रजिस्ट्रेशन की तारीख रविवार तक रखी, मगर इन दिनों बारहवीं कक्षा की बोर्ड परीक्षाएं चल रही हैं। ऐसे में कई राज्य स्तरीय और केंद्रीय विश्वविद्यालय ने आवेदन की तारीख आगे बढ़ाने की मांग उठाई। उनका कहना है कि विद्यार्थी परीक्षा में व्यस्त हैं, इसके चलते विद्यार्थियों को कुछ दिन की और मोहलत मिलनी चाहिए।
गृह मंत्रालय ने की अहम घोषणा, बीएसएफ में पूर्व अग्निवीरों को मिलेगा 10 फीसदी आरक्षण। केंद्र सरकार ने आज अग्निवीरों को लेकर एक और बड़ी घोषणा की। सरकार ने बीएसएफ के भीतर रिक्तियों में पूर्व अग्निवीरों के लिए 10 फीसद आरक्षण की घोषणा की। इसी के साथ ऊपरी आयु सीमा मानदंडों में भी छूट की घोषणा की गई। हालांकि आयु सीमा में छूट इस बात पर निर्भर करेगी कि वे पहले बैच का हिस्सा हैं या बाद के बैचेस का। जल्द बंद हो जाएंगी इंदौर की 146 शराब दुकानें। मध्य प्रदेश का दिल इंदौर शहर स्वच्छता के साथ साथ अपने नेक कामों के लिए देश भर में प्रसिद्ध है। इंदौर को फूड हब के नाम से भी जाना जाता है। वहीं शहर में कई शराब की दुकानें भी मौजूद हैं, जहां सबसे ज्यादा भीड़ लोगों की देखने को मिलती है। लेकिन अभी हाल ही में एक खबर सामने आई जिसमें बताया जा रहा है कि शहर में मौजूद कई शराब दुकानों को बंद करने का निर्णय आबकारी विभाग के द्वारा लिया गया है। वर्ल्ड हेरिटेज में गैर को शामिल करने पर जोर। इस बार इंदौर में निकलने वाली गैर की पूरी तैयारी कर ली गई। मेयर इन काउंसिल की बैठक भी की जा चुकी है। ऐसे में इस बार निकलने वाली गैर को वर्ल्ड हेरिटेज में दर्जा दिलवाने के साथ परंपरा को आगे बढ़ाने का प्रयास जोरों शोरों से किया जा रहा है। उम्मीद लगाई जा रही है कि इस बार करीब पांच लाख से ज्यादा लोग इस गैर में शामिल हो सकते हैं। तो ये थी शाम तक की मुख्य खबरें। रोजाना ऐसे ही मध्य प्रदेश से अपडेट रहने के लिए Clean News MP को अभी सब्सक्राइब करें और वीडियो को लाइक करना बिल्कुल ना भूलें। धन्यवाद।